नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है टार्गेट क्लासेज विध हरी सर में इस वीडियो में हम कम्प्यूटर से रेकेट कुछ महात्पूर्ण प्रस्ण देखेंगे जो आगामी सभी प्रत्योगी परिच्छाओं के लिए बहुत उप्योगी होंगे और जो लोग हमाई चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रस कर दूए जिसे किसी भी नए वीडियो का नोडिपिकेशन आप तक समय से पहुंच सके देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेशन फर्स्ट क्वेशन दिया हुआ है कम्प्योटर में उप्योग आने वाली आइसी चिप किससे बनी होती हैं तामबा, सिलिकॉन, स्टील या प्लास्टिक से तो ये बनी होती हैं सिलिकॉन के आइसी चिप का फूल फार्म होता है आइसी का इंटिग्रेटेड सरकेट नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं कम्प्योटर का मॉनिटर होता है स्टोरेज डिवाइस, प्रोसेसिंग डिवाइस, इन्पुट डिवाइस या आउटपुट डिवाइस तो कम्प्योटर का मॉनिट जितमेंसे कौन सा hardware नहीं है, प्रोसेसर चिप, प्रिंटर, माउस, जावा, कौन सा hardware नहीं है, यह जावा, जावा एक language है, यह high level language में आते हैं, question number 4 देखते हैं, computer memory में रहता है, क्या रहता है, computer memory में रहता है, data उसको क्या बोला जाता है, register, bits, bytes या program, तो computer memory में रहता है, जो data उसको बोला जाता है, program, question number 5, local area network निम्न में से, किस मद का प्रियोग नहीं किया जाता है, computer, modem, interface, cable, तो इसका right answer होगा, option number B, modem का प्रियोग नहीं किया जाता है, modem का full form होता है, modulator, demodulator, और local area network होता है, LAN का full form, यानि local area network, next question देखते हैं, computer के data का CPU से, परिद यंत्रों का अंत्रन किसके माद्यम से, प्राप्त किया जाता है, modem, computer portal, interface, buffer, memory, तो ये किस से प्राप्त किया जाता है, computer, port से, B option इसका सही होगा, next question देखते हैं, एक ही समय पर दोनों दिशाओं में data भेजने के लिए, कौन सी data संचार बिद प्रियुक्त की जाती है, super duplex, simplex, half duplex, full duplex, तो ये यूज किया जता है, full duplex का, next question देखते हैं, आज उपलब्द अधिकान्स computer, 30 पीड़ी के computer है, 4 पीड़ी के computer है, 5 पीड़ी के computer है, या 6 पीड़ी के computer है, तो present time में जो ज्यादा तर computer उपलब्द हैं, वो किस पीड़ी के computer हैं? चौथी पीड़ी के, ये 2011 में SSC में आया हूँ question है, लेकिन present time में computer की कौन सी पीड़ी चल रही है, 5 पीड़ी चल रही है, question नमबर देखते हैं, 9, पहला graphical user interface की इस company ने बनाया था, Microsoft, NT&T, IBM या Gerox ने, तो ये पहला graphical user interface बनाया था, Gerox ने, और उस दिन हमने एक question आप लोगों से पूचा था, GIF का full farm क्या होता है, तो ये होता है graphical interface, और IBM का full farm होता है, international business machine, और इसका right answer होगा Gerox, question नमबर देखते हैं, 10, उच गति का एक ऐसा computer, ऐसा network जो किसी सहर या नगर में इस्थानी network को जोड़ती है, तो इस्थानी network को जोड़ते हैं उसको क्या बोला जाता है, land, man, van या tan, तो इसको बोला जाता है land, यानि local area network, van होता है wide area network, man होता है metropolitin area network, और TAN का आप लोगों को बताना है, TAN का क्या होगा, question number 11 देखते हैं, अनेक घरेलू उपकरणों में निर्में छोटे और सस्ते computer किस प्रकार के होते हैं, mainframe, mini computer, micro computer या इन में से कोई नहीं, तो अनेक घरेलू उपकरणों में निर्में छोटे और सस्ते computer किस प्रकार के होते हैं, वो होते हैं, micro computer, question number 12, E1812, एल्टाविश्टा है, एल्टाविश्टा क्या होता है, प्रोग्राम है, सॉफ्टेर है, ब्राउजर है, या सर्च एंजिन है तो एल्टाविश्टा क्या है, एक सर्च इंजिन है, राइट आंस्वर होगा relevant D D, next question देखते है, उस यूगति को क्या कहा जाता है, जो computer output को telephone line ओ पर प्रेसित करने के लिए रूपांतरित करती है, interface, interpreter, modem या IO port, यानि input, output, port, तो क्या बोला जाता है, ये बोला जाता है, modem, modem का full form होता है, modulator, demodulator, next question देखते है, निमने लिखित में से कौन सा सूचना पुर्द्योकी की सब्दावली का भाग है, प्रोटोकॉल, लॉगिंग, आर्ची या उपर्यूक्त सभी, तो इसका right answer होगा, option number D, next question देखते है, निमने लिखित में से कौन सा search engine नहीं है, Google, Altavista, Science Direct या आकुट तो search engine कौन सा नहीं है, science, direct बाकी Google, Altavista और आकुट ये सबी क्या है, search engine है, या ध्यान रखियेगा important question है, question number 16, Microsoft Word उधारण है, एक operation system का, एक input device का, एक processing device का, या एक application software का, तो Microsoft Word उधारण किसका है, application, software का, D option right होगा इसका, question number 17, देख लेते हैं, संचार नेटवर्क जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा, प्रादेशिक, राष्ट्री और वैस्विक छेत्र में किया जाता है, क्या खहलाते हैं, यानि वैस्विक छेत्र यानि पूरे बिश्व में जिसका प्रयोग किया आता है, land, when, man, when तो इसको क्या बोलते हैं when यानि wide area network land को क्या बोलता है local area network, man होता है metropolitan area network और ये when का क्या होता है when का full form एक बाद चेक कर लिजेगा क्या होता है बाकी wan का होता है wide area network, land का होता है local area नेटवर्क वो मैन का होता है मैट्रोप्लोटिन एरिया नेटवर्क नेक्ट कुईशन देखते हैं कुईशन नमबर 18 इसका राइट आंसर था WAN डैस एक इंपुट डिवाइस का उधारन है Printer, Monitor, Scanner, CPU तो एक इंपुट डिवाइस का उधारन क्या है यह है scanner 19 question देख लेते हैं Prologue भासा बिक्सित हुई Prologue भासा कब बिक्सित हुई थी 1972 में, 1970 में, 1975 और 1973 में तो Prologue भासा बिक्सित हुई थी 1972 में Last question दिया हुआ है Question number 20 Block सब्द दो सब्दों का समायोजन या सन्योजन है Wave log, wave log, wave log या bed log तो यह सन्योजन है Wave, block option, C इसका right होगा तो कुछ यहाँ से देख लेते हैं Full forms O, C, R का full form क्या होता है Optical Character Recognization A, S, C, I, I का full form क्या होता है American Standard Code for Information Interchange P, D, A का full form होता है Personal Data Authority Line का भी हमने बता है Local Area Network K, B, का full form होता है Kilobyte और Z, J, D, B, C यह क्या होता है किसका सूचक होता है Java Database Connectivity का और DOS का full form होता है Disk Operating System और एक देख लेते हैं PC, XT का full form क्या होता है Personal Computer Extended Technology Lossy और एक दिया हुए DTP यह क्या होता है Desktop Publishing यह थे आज के कुछ महातोपूर परस्न नए वीडियो में मिलते हैं नए questions के साथ में तब तक के लिए नमस्कार